हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। सो फाइनली DSSSB द्वारा टीजीटी 2024 की जो एडवर्टीजमेंट है ये रिलीज़ कर दी गई है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको मंडे से वेडनेसडे के बीच में DSSSB के ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। अभी ये एडवर्टीजमेंट आप लोगों का न्यूज़पेपर में रिलीज़ हुआ है, जैसे पीजीटी का यहाँ पे रिलीज़ हुआ था, जिसमें अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो टीजीटी के इन सभी सब्जेक्ट में आपकी एडवर्टीजमेंट जो है ये रिलीज़ हुई है, जिसके अंदर आपको टीजीटी मैथ्स, साथ ही साथ TGT English, TGT social science, TGT natural science, TGT natural science जो है वो टीजीटी साइंस को ही कहते हैं यहाँ पे DSSSB में। इसके अलावा टीजीटी हिंदी, टीजीटी संस्कृत, उर्दू, पंजाबी और ड्राइंग टीचर की जो वैकेंसी है ये रिलीज हुई है। अगर हम ओवरऑल देखें तो 5118 जो वैकेंसी है यहाँ पे रिलीज हुई है, बट सब्जेक्ट वाइज जो है यहाँ पे इस चीज़ को डिवाइड किया गया है। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिटेल में डिस्कस करूंगी कि अगर आप टीजीटी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर इसके लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोगों की Qualification क्या होनी चाहिए, साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों की सब्जेक्ट वाइज क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। अब देखिए, कई सारे कैंडिडेट यहाँ पर जो हैं केवीएस में, इसके अलावा एनवीएस में यहाँ पे एलिजिबल नहीं होते, किस वजह से? सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की वजह से। बट अभी आपको ये देखने को मिलेगा कि यहाँ पर DSSSB में इस तरीके का कोई भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं है, यानी कि अगर आपका किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन है, ऑनर्स है, उसके बाद भी यहाँ पे आप एलिजिबल होंगे। अब मैं एक एक करके अगर आपके साथ सब्जेक्ट वाइज बताऊं कि क्या-क्या यहाँ पे Qualification है, इससे पहले हम देखते हैं कि ये जो DSSSB की आपकी टीजीटी पोस्ट की वैकेंसी है, इसके एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप जो है वो 8 फरवरी से लेकर 8 मार्च तक के बीच में होंगे। इसका एक गुड न्यूज़ आप लोगों को ये चीज़ देखने को मिलेगा कि देखिए यहाँ पर जो फॉर्म फिलअप की लास्ट डेट है वो 8 मार्च यहाँ पे दी गई है। इससे ये चीज़ हमें क्लियर होता है कि जो कैंडिडेट यहाँ पर अभी 21 जनवरी को यहाँ पर सीटेट का एग्ज़ाम देंगे उनका रिजल्ट लेट से लेट आपका फरवरी एंड में आ जाएगा। मीन्स अगर आपका रिजल्ट इस दौरान आ जाता है फॉर्म फिलअप की लास्ट डेट से पहले पहले, तो इस बार के सीटेट कैंडिडेट भी यहाँ पर इस एप्लीकेशन फॉर्म के लिए यानी कि इस भर्ती के लिए यहाँ पे एलिजिबल होंगे। और यहाँ पर सीटेट का रिजल्ट रहा है कि यहाँ पर 15 से यहाँ पे 20 दिन के अंदर सीटेट अपना रिजल्ट जो है वो अनाउंस कर देता है। मीन्स आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे, तो अपनी तैयारी यहाँ पे आप भी शुरू कर दीजिए। अब अगर मैं सब्जेक्ट वाइज आपसे बात करूँ कि किस सब्जेक्ट के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, सबसे पहले तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का जो आपका मिथ है, इसमें आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के लिए कोई भी इस तरीके से क्राइटेरिया नहीं होता। सबसे पहले अगर आप टीजीटी मैथ्स के लिए टीचर बनना चाहते हैं तो टीजीटी मैथ्स के लिए आपका ग्रेजुएशन में आपका टू ईयर जो है मैथ्स सब्जेक्ट होना चाहिए, सिर्फ यही एलिजिबिलिटी है। अगर आपने बीसी यहाँ पे बीएससी की है जिसमें आपका सब्जेक्ट था पीसीएम, पीसीएम में अगर आपके पास मैथ्स दो साल है तो भी आप टीजीटी मैथ्स के लिए यहाँ पे एलिजिबल हो। और अगर आपने बीएससी मैथ्स ऑनर्स कर रखा है तो तो आप कंप्लीटली एलिजिबल हो। क्यों? क्योंकि तीन साल आपने यहाँ पे मैथ्स सब्जेक्ट पढ़ा होगा। इसके अलावा अगर हम टीजीटी इंग्लिश या फिर टीजीटी हिंदी या टीजीटी संस्कृत, उर्दू, पंजाबी ऐसे सब्जेक्ट की बात करें जो कि किसके अंदर काउंट होते हैं, जो कि लैंग्वेज के अंदर काउंट होते हैं, तो देखिए यहाँ पर अगर आपने इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में ऑनर्स कर रखा है तो तो आप कंप्लीटली एलिजिबल हो ही। साथ ही साथ अगर ये पर्टिकुलर लैंग्वेज आपका दो साल ग्रेजुएशन में था तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो। जैसे कि अगर आपने बीए कर रखा है और बीए में आपके पास इंग्लिश दो साल तक था यानी कि चार सेमेस्टर तक था, तो आप यहाँ पे एलिजिबल कहलाओगे। इसके अलावा सबसे ज़्यादा यहाँ पे कंफ्यूजन होता है टीजीटी नेचुरल साइंस और टीजीटी सोशल साइंस में। तो देखिए टीजीटी नेचुरल साइंस में मैंने कई सारे सब्जेक्ट यहाँ पे मेंशन किए, जैसे कि फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायो हो गया, बॉटनी हो गया, जूलॉजी हो गया, एंथ्रोपोलॉजी हो गया, यहाँ पे लाइफ साइंस हो गया, बायोकेमिस्ट्री हो गया, बायोमेडिकल हो गया, माइक्रोबायोलॉजी हो गया, अप्लाई साइंस एंड जियोलॉजी हो गया। इन सभी सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट, ध्यान से सुनिएगा, इन सभी सब्जेक्ट में से कोई भी एक सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में दो साल तक होना चाहिए। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी आपको दी गई है। यहाँ पर इस तरीके से नहीं बोला गया कि ये तीन सब्जेक्ट या ये दो सब्जेक्ट होने चाहिए। इन सभी सब्जेक्ट में से कोई सा भी एक सब्जेक्ट अगर आपके ग्रेजुएशन में दो साल तक रहा है तो आप यहाँ पे टीजीटी नेचुरल साइंस, जिसको आप टीजीटी साइंस के नाम से जानते हैं, आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे। इसके अलावा टीजीटी एसओएस क्या है, टीजीटी यहाँ पे सोशल साइंस की हम बात कर रहे हैं। अब देखिए कई सारे कैंडिडेट यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि हम लोगों का जो ग्रेजुएशन था वो कॉमर्स बैकग्राउंड से था, तो अब हम लोग यहाँ पे परेशान हैं कि हम तो कहीं के लिए भी एलिजिबल नहीं है, तो DSSSB उनको भी फ्लेक्सिबिलिटी देता है। कैसे? अब टीजीटी सोशल साइंस की एलिजिबिलिटी ये बोलती है कि आपके पास history, political science, geography, economics, sociology, business study, statistics में से कोई एक सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में, कोई भी एक सब्जेक्ट एनी वन आपके ग्रेजुएशन में दो साल तक होना चाहिए। तो देखिए अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं तो बिजनेस स्टडी या स्टैटिक्स या इकोनॉमिक्स जो है आपके पास होगा, तो आप यहाँ पे टीजीटी सोशल साइंस के लिए एलिजिबल होंगे। तो इस तरीके से सबसे पहले तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता DSSSB में। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम सब्जेक्ट वाइज देखें तो सब्जेक्ट वाइज मेल और फीमेल की भी अलग अलग वैकेंसी आती है। ये जो डिटेल नोटिफिकेशन है मैंने आप लोगों के साथ टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दिया है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा।
इसके अलावा अगर हम Qualification की बात करें, सबसे पहले तो ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा सीटेट का आपके पास पेपर टू जो है वो आपका यहाँ पे क्वालिफाई होना चाहिए। अब इसकी Qualification के भी दो क्राइटेरिया हैं। तो देखिए, अगर आप यहाँ पे जनरल कैंडिडेट हैं तो आपके 90 मार्क्स होने चाहिए, तो सबको पता है। पर अगर आप अदर स्टेट के, ये ध्यान से सुनिएगा, अगर आप अदर स्टेट के यहाँ पे ओबीसी में काउंट होते हैं तो भी आपको यहाँ पर दिल्ली में यहाँ पे जनरल कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। और अगर आप यहाँ पे दिल्ली का ओबीसी रखते हैं तब जाकर आपको 82 मार्क्स में यहाँ पे एलिजिबल माना जाएगा। और अगर आप S C S T category से, चाहे किसी भी स्टेट से, देखिए S C S T category के जो कैंडिडेट होते हैं वो हर स्टेट में एस सी एस टी में ही काउंट होते हैं, तो इनके लिए यहाँ पे 82 मार्क्स का क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है। तो इस तरीके से सीटेट पेपर टू क्लियर होना चाहिए। साथ ही साथ ग्रेजुएशन में तो मैंने बता दिया कि आपके पास कोई भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का प्रॉब्लम नहीं है, बट साथ ही साथ बी एड जो है आपका ये कंप्लीट होना चाहिए। अब देखिए, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो कि लास्ट सेमेस्टर में होंगे, उनका सीटेट क्लियर होगा क्योंकि उन्होंने उससे पहले वाले सेमेस्टर में दिया हो सकता है। बट अब यहाँ पे क्या है कि अगर आप इस भर्ती में बैठना चाहते हो तो आपका बीएड भी यहाँ पे कंप्लीट होना चाहिए। तो इस तरीके से जो आपका बेसिक डाउट था वो आपको मे बी मैंने यहाँ पे क्लियर किया। इसके अलावा Age limit की अगर हम बात करें तो age limit old recruitment rule के अकॉर्डिंग ही 32 इयर्स तक आपको देखने को मिलेगा अपर एज। ये जो है ये मेल के लिए है। और अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल के लिए यहाँ पे रिलैक्सेशन दी जाती है और 40 इयर्स तक आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप यहाँ पे एलिजिबल है, मोस्टली हर कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल होता है जिसका बीएड कंप्लीट है या सीटेट पेपर टू क्लियर है, क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आप इस फॉर्म को जरूर भरिएगा। इस फॉर्म के एप्लीकेशन फॉर्म आपको आठ फरवरी से आठ मार्च के बीच में देखने को मिलेंगे और अपनी तैयारी में अभी से लग जाइए। I hope इस वीडियो से आप लोगों के जो बेसिक डाउट थे, एलिजिबिलिटी, Age limit, Qualification, साथ ही साथ सब्जेक्ट वाइज क्या क्या चीज़ें हैं, ये सभी आपको क्लियर हुई होंगी। आज की इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको डिटेल एडवर्टीजमेंट चाहिए तो आपको कमेंट सेक्शन में यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, आप उससे यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं। साथ ही साथ DSSSB TGT natural science के पेड नोट्स यहाँ पे अवेलेबल है, पार्ट वन पार्ट टू दोनों के ही। आप चाहें तो इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं जिसमें आपको कंप्लीट कंटेंट यहाँ पे मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.